नमस्कार, जोहार सभी दोस्तों का स्वागत है आप सबका PARIKSHA SATHI में। जितने भी आपके सवाल हैं, जो भी कंफ्यूजन है, उन सबको दूर करने का प्रयास करूंगा। वीडियो आप लोग अंत तक देखेंगे, कंटेंट सही लगेगा तो लाइक करिएगा वीडियो को, और जो लोग नए हैं आप लोग सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। बात करेंगे एग्जामिनेशन डेट्स को लेकर के, उसके बाद कुछ लोग आंदोलन की बात कर रहे हैं, उस पर भी आगे चर्चा करेंगे। बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन में हैं, उसकी भी चर्चा करेंगे, ठीक है। सबसे पहले जो लोग एग्जामिनेशन डेट्स को लेकर के बार बार कभी इस यूट्यूब चैनल, कभी उस यूट्यूब चैनल, कभी इसको फ़ोन, कभी उसको फ़ोन, ये जो हरकत जो भी लोग करते हैं उनको मैं एक बात बता देता हूँ, और इसी बात को आप लोग दिमाग में रखिएगा। अगर सरकार के एजेंडे में है कि उनको एग्ज़ाम लेना है तो एग्ज़ाम होगा, अगर सरकार के एजेंडे में एग्ज़ामिनेशन लेना नहीं है तो नहीं होगा, ठीक है। इसको इतना सिंपल आप लोग समझ लीजिए, इससे ज़्यादा एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। अब ये आप लोग खुद से डिसाइड कर लें कि सरकार के एजेंडे में क्या हो सकता है, ठीक है। अगर सरकार एग्जामिनेशन लेती है तो क्या फ़ायदे हैं, नहीं लेती है तो क्या नुकसान है, ये सब खुद से आप लोग सोच लीजिए और उसी के अकॉर्डिंग फिर एक्ट करिए, ठीक है। अब जो डेट दिया गया है आपको दिसंबर में, टेंटेटिव डेट ही दिया जाता है, ये बहुत सारे लोग आपको पहले भी बता चुके हैं, इस पर कोई विवाद नहीं होना चाहिए। अब एक संभावित डेट आपको दे दिया गया, उसके आगे कुछ हो सकता है कुछ और आगे बढ़े, लेकिन उसी के आसपास आपका एग्ज़ाम हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये मान करके चलिए। दूसरी इंपॉर्टेंट बात आपको ये बता रहा हूँ कि जो लोग जॉब में हैं, मेरी उनसे बात भी हुई है, एक दो लड़के हैं जो कि रेलवे में हैं, ठीक है, ऑफिस जाते हैं, ऑफिस जाने से पहले दो से तीन घंटे पढ़ लेते हैं सीजीएल के लिए, उसके बाद ऑफिस जा रहे हैं। तो आप जो घर पे रहते हैं चौबीस घंटे, आप लोग क्या कर रहे हैं एक बार विचार कर लीजिएगा उस पर, ठीक है, कि चौबीस घंटे में आपका क्या आउटकम निकलता है एक दिन का, थोड़ा इस पर दिमाग लगाइए, बजाय इसके कि एग्जामिनेशन डेट्स क्या होगा। आप देखिएगा, मैं आपको लिख करके दे रहा हूँ, मेरा बात आप लोग रिकॉर्ड कर लीजिएगा कि इस बार भी JSSC_CGL में जो लोग ऑलरेडी जॉब में हैं, बहुत बड़ी संख्या में उनकी सिलेक्शन होने वाली है, ठीक है। और ऐसे जितने भी कैंडिडेट हैं जिनको लगता है कि उनकी तैयारी बहुत अच्छी है, ठीक है, और वो लगातार कभी टेलीग्राम में, कभी व्हाट्सएप में, इसी सब, इन्हीं सब चीज़ों में अपना समय वेस्ट कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा लॉस में यही लोग रहने वाले हैं। ये डेट जो बार बार बढ़ता है ना, इससे सबसे अधिक लॉस जिनकी तैयारी बहुत अच्छी है और वो रिलैक्स्ड हो गए हैं उनको होने वाला है। इस बात का भी विशेष ध्यान रखना है। अब एक दोस्त से मेरी बात हो रही थी, व्यूअर ही हैं, अब उन्होंने ऐसे ही बातचीत में क्या किसकी क्या प्रिपरेशन है क्या नहीं है, उन्होंने एक सवाल पूछा कि हम्पी, हम्पी आप सब जानते होंगे ऐतिहासिक जगह है, ठीक है, वो किस नदी के किनारे है। अब अचानक से जब ये सवाल आया तो मुझे ऑप्शन भी मिल जाता तो शायद मैं इसको गलत टिक करता, जबकि इतना ऐतिहासिक स्थल है, इसके बारे में पता होना चाहिए। सवाल यहाँ से पहले पूछे भी गए हैं, तो अचानक से टेंशन हो गया कि यार इतना सिंपल सा सवाल और नहीं आता है। तो इस तरह की चीज़ों का टेंशन आप लोग भी लिया करिए, बहुत कुछ है पढ़ने के लिए। ये जो लोग नाटक करते हैं ना कि अरे एग्ज़ाम आज हो जाता, कल हो जाता, अगर हो जाता एग्ज़ाम तो असलियत भी पता चल जाती कि क्या होने वाला है। ठीक है, जिनको बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन है, जिनको बहुत ज़्यादा टेंशन है, आप लोग छोड़ दीजिए तैयारी करना। ठीक है, अदरवाइज़ अगर आप झारखंड में हैं तो आपको इन सब चीज़ों की आदत हो जानी चाहिए, यहाँ ऐसा ही होता है। ठीक है, अगर बहुत ज़्यादा टेंशन में है, फैमिली प्रेशर है, जो भी है, बिहार में बहुत सारी वैकेंसी आई है, आप वहाँ फिल कर दीजिए और उसकी तैयारी करिए। लेकिन अगर आपके पास ऑप्शन नहीं है, सिर्फ सीजीएल की ही तैयारी आपको करनी है, तो फिर इस तरह का नाटक उटक मत किया करिए, जो डेट मिला है तैयारी करिए। ठीक है, अब कुछ यूट्यूब चैनल्स हैं जिन चैनल का उपज ही आंदोलन के तहत हुआ है। ठीक है, तो वो लोग तो चाहेंगे कि हर समय आंदोलन होते रहे ताकि उनको कंटेंट मिलता रहे। मैं आंदोलन के विरोध में नहीं हूँ, लेकिन आंदोलन का जब आप ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे उठा करके, झारखंड में जितने भी आंदोलन हुए हैं, खास करके इस सरकार के विरोध में, एक भी आंदोलन सक्सेसफुल नहीं हुआ है। चाहे वो सिक्सटी फोर्टी वाला हो, चाहे वो पंचायत सचिव को लेकर के हो, टीचर्स को लेकर के हो, ठीक है, जेपीएससी को लेकर के हो, एक भी आंदोलन सक्सेसफुल नहीं हुआ है। कुछ लोग बोलेंगे कि एक आंदोलन सक्सेसफुल हुआ था जिसमें सरकार कोर्ट में नहीं गई, तो आप लोग गलतफहमी में हैं। अगर सरकार की इच्छा होती कोर्ट जाने की तो किसी का बाप नहीं रोक सकता था, इस बात को ध्यान में रखिएगा। सरकार को जाना ही नहीं था कोर्ट, इसलिए वो नहीं गए। इस सरकार में आंदोलन को कोई तरजीह नहीं दी जाती है, ये आप लोग दिमाग में रखिएगा बात कर को, इस इस बात को आप लोग दिमाग में रखिएगा। आंदोलन करना है करिए, बहुत अच्छी बात है, दबाव बनाइए, लगातार चार साल से बना ही रहे हैं, कोई फ़र्क पड़ने वाला है नहीं, समय वेस्ट होगा उल्टा। और इसीलिए जो डेट दिया गया है पढ़ाई करिए, नहीं कर सकते किसी और एग्जामिनेशन की तैयारी करिए, वो भी नहीं कर सकते तो कोई और रास्ता देख लीजिए। ठीक है, लेकिन जो भी करना है आपको खुद से ही करना है और खुद से डिसाइड करना है। इस डिस्कशन को मुझे लगता है कि अब बंद करना चाहिए कि एग्जामिनेशन कब होगा, नहीं होगा, क्या होगा, कैसे होगा। अपने अपने कंफर्ट जोन को देखिए, जो आपको सही लगता है, और उस हिसाब से अपना रास्ता बदलिए। नहीं कर सकता तैयारी मत करिए, कोई कुछ और ढूंढ लीजिए। ठीक है, लेकिन एक ही चीज़ की रट बार बार मत लगाइए कि कब होगा, कब होगा, कब होगा। तैयारी करिए। अभी बोल रहा हूँ ना, सिंपल सिंपल सवाल अगर पाँच छः सवाल किसी से पूछ दिया जाए तो हर किसी को अपना औकात पता चल जाएगा। ठीक है, बहुत कुछ पढ़ने के लिए है, आपको बार बार मौका दिया जा रहा है, अच्छी बात है, अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए। और अगेन ये बात याद रखिएगा कि एजेंडा में अगर है तो लेगी, नहीं है तो नहीं लेगी। आप आंदोलन कर ले, चाहे कुछ भी कर ले, इस सरकार को घंटा कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ठीक है, और ये मैं पिछले ट्रैक रिकॉर्ड को देख करके बोल रहा हूँ। ठीक है ना, बहुत आंदोलन हुआ था पीएस को लेकर के, बहुत धमकी दिया लोगों ने, क्या किया, सरकार तो रद्द कर चुकी थी। वो तो शुक्र है कि सुप्रीम कोर्ट गए हुए थे लड़के, कुछ लोग, कुछ लोगों ने दिमाग से काम लिया, कोर्ट का शरण लिया और कोर्ट की वजह से ये टीचर उचर जितनी वैकेंसी है सबको क्लियर कराया गया, ठीक है। जेपीएससी में भी आप लोगों ने देखा, जेपीएससी को अगर ईमानदारी से कहा जाए तो उस एग्जामिनेशन को रद्द होना चाहिए था, उसके लिए आंदोलन भी हुआ, लेकिन क्या रद्द हुआ? कुछ नहीं हुआ। आज लोग ज्वाइन किए हुए हैं और आराम से सैलरी उठा रहे हैं। इसीलिए बेकार की बातों में समय वेस्ट नहीं करना है। अभी नए चेयरमैन आए हैं, बहुत सारे चेयरमैन आए और गए, अब ये वाले चेयरमैन नए हैं तो थोड़ा बहुत समय तो इनको देना पड़ेगा ना। अब ऐसा थोड़ी है कि ज्वाइन ही किया और आप लोग छाती पर चढ़ के बैठ गए, ऐसा नहीं होता है। अब आए हैं, समय दीजिए, देखिए कैसा काम करते हैं। नहीं काम करेंगे समय निकल जाएगा, जब पूरे तरीके से समय निकल जाएगा, चुनाव वुनाव आ जाएगा, उस टाइम पे प्रोटेस्ट धरना जो भी करना है उस टाइम पे किया जाएगा। अभी इन सब चीज़ों के लिए बिल्कुल भी समय नहीं है। आपको झारखंड की तैयारी में प्रॉब्लम लग रहा है तो आप बिहार स्विच कर जाएं, बिहार में बहुत वैकेंसी है। तैयारी अगर आपकी अच्छी है तो वहाँ पे भी आप सिलेक्शन ले सकते हैं। रेलवेज़ की भी वैकेंसी सुनने में आ रहा है कि आने वाली है, तो वैकेंसीज बहुत आने वाली है, बस आपके ऊपर है कि आप चीज़ों को कैसे देखते हैं, ठीक है। बाकी आपका कोई भी डाउट है, कोई क्वेरी है तो कमेंट करके पूछिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।